पिछले कुछ दिनों से ठिठुरन देने वाली ठंड ने अपना असर दिखाना शुरू कर दिया। ऐसे में समाजसेवी संस्था हितज्योति फाउंडेशन ने सावनेर और nagpur शहर में सड़क पर खुले में सो रहे 50 से अधिक बेघर लोगों को कंबल वितरित कर मानवता का परिचय दिया। इस समय nagpur जिला क्षेत्र में ठंड का प्रकोप बढ़ गया है। बेघरों को ठंड से बचाने के लिए सोशल मीडिया पर मदद मांगते हुए हितज्योति फाउंडेशन ने करीब 400 कंबल जुटाए गए और इसके वितरण हेतु हितज्योति आधार फाउंडेशन ने एक विशेष पहल करते हुए रात में सड़कों पर खुले में सो रहे गरीब, बेसहारा, भिखारी, मानसिक रोगियों की तलाश कर उन्हें कंबल उड़ाए। इस अवसर पर हितज्योति फाउंडेशन के संस्थापक हितेश बंसोड़ ने कहा कि nagpur नगर निगम को इन सभी बेघर लोगों को ढूंढकर आश्रय केंद्र में आने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। Bus stand, railway station, Baidyanath Chowk, Kasturchand park, Tukdoji Chowk, medical Chowk, Sitabardi आदि इलाकों में ठंड में सोते हुए लोगों को कंबल उड़ाए। इस मौके पर संस्था के सदस्य तुषार महले, लोकेश कामड़ी, विक्की कवलकर आदि मौजूद रहे। अक्सर पुलिस का नाम आते ही डर का भाव उत्पन्न होता है, लेकिन इस पुलिसिया वर्दी के भीतर भी एक आम इंसान होता है जो अपने कर्तव्य के साथ-साथ सामाजिक दायित्व भी निभाने में सदैव तत्पर रहते हैं। ऐसे ही सावनेर पुलिस थाने के थानेदार मारुति मुलुक ने हितज्योति फाउंडेशन को अपनी ओर से 50 कंबल उपलब्ध कराकर मानवता का परिचय दिया। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि हर साल सर्दी में ठंड से मरने वालों की तादाद बहुत ज्यादा होती है। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि हर साल सर्दी में ठंड से मरने वालों की तादाद बहुत ज्यादा होती है और उस वक्त पुलिस को दुखी मन से शवों का पंचनामा दुखी मन से करना पड़ता है। हितज्योति फाउंडेशन द्वारा जारी इस कार्य में सहयोग कर मुझे बहुत खुशी हो रही है और हितज्योति के इस पहल को हर जगह सराहा जा रहा है और हितज्योति के इस पहल को हर जगह सराहा जा रहा है और अनेक समाजसेवी इसमें अपना योगदान दे रहे हैं, जिससे हम इस कड़कड़ाती ठंड में बेसहारा लोगों की मदद करने में सफल होने की बात हितज्योति आधार फाउंडेशन के हितेश बंसोड़ ने कही। INBCN news के लिए सावनेर से संवाददाता किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।